नमस्कार, मैं बीना और आप देख रहे हैं the full volume. राजा का बेटा अब राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो उसका हकदार होगा। आप सोच रहे होंगे कि मैं super 30 के फिल्म का डायलॉग क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि आज मेरे साथ है मनीष कुमार, जिन्होंने super 30 में अज्जू का किरदार निभाया है। तो आइए मनीष से जानते हैं कि फिल्म में काम करना कितना चैलेंजिंग रहा है उनके लिए, और भी बातें जानेंगे उनके पर्सनल लाइफ से जुड़ी बातें।
No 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 no.
Basanti no dance in front of these dogs.
स्वागत है मनीष आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी thank you very much. मेरा जो रोल था मैम, बेसिकली मेरे मेरे पर था नहीं। जब वो स्क्रिप्टिंग लिखा गया था, जब स्क्रिप्ट हुआ था तो मुझे रोल मिला ही नहीं था। अब सबको रोल मिल चुका था, तीस बच्चों का तीस बच्चों का हो चुका था, मेरे लिए रोल था ही नहीं। पर मैंने कहा कि स्क्रिप्ट को समझूंगा। मैंने स्क्रिप्ट को जब समझना चालू किया कि स्क्रिप्ट क्या क्या रहा है, क्या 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 रहा है, तो मुझे उसमें से एक कैरेक्टर अज्जू समझ में आया कि ये ये कैरेक्टर मैं कर सकता हूँ, मुझे लगता है। तो ये हुआ क्या कि कल शूट है, कल शूट होने वाला है और आज आज मुझे सबको करवाया गया, सबने किया, मुझे फिर उठाया गया। डायरेक्टर सर थे, असिस्टेंट डायरेक्टर थे नदीम सर, नदीम साहब। तो उन्होंने कहा तू उठ, तू उठ के करके दिखा बे। तो मैंने कहा ठीक है सर। जब मैंने फर्स्ट बार किया उनको अच्छा लगा। फिर क्रिएटिव डायरेक्टर चैताली मैम थी, उन्होंने भी कहा फिर से एक बार करके दिखा। जब किया उनको भी अच्छा लगा। फिर वो फिर बोला कि डायरेक्टर सर को बुला कर लाते हैं, एक बार दिखाते हैं इनको इनको। तो डायरेक्टर सर के सामने दिखाया गया, मेरा तीन से चार बार हुआ और मेरा फाइनल हो गया। कल शूट पे अब लुक टेस्ट के लिए मेरा फाइनल हो गया, जब तक मुझे तीन से चार महीनों तक मुझे मिला नहीं था। कल जब रात में कॉल आया मुझे नौ दस बजे कि चलो तुम्हारा लुक टेस्टिंग है, लुक टेस्टिंग में गया तो एक नया स्क्रिप्ट मुझे मिला, एक राधे मोहन का, जो कि पूरा कैरेक्टर है उसमें, मेन रोल है। तो उसका भी करवा करने के लिए मुझे मिला और अज्जू का भी। पर मैंने फिक्स कर लिया था कि अज्जू ही करूँगा, क्योंकि ऋतिक सर के सामने मेरा बन, वो जो रोल था वो ऋतिक सर के साथ था। तो बस मैंने फिक्स किया और अज्जू के लिए मेहनत करने लगा। रात भर जग करके डॉर्मेट्री में याद किया डायलॉग्स को कि क्या हो सकता है कल का। करने के बाद सब चीज़ तैयार कर लिया। ऑन स्पॉट जब पहुँचता हूँ, जब स्पॉट का शूट है एक घंटे बाद, तो इसको शूट पे जब पहुँचता हूँ तो होता क्या है कि स्क्रिप्ट जो लिखा हुआ था, जो कल याद किया मैंने, वो अलग था, और शूट के दौरान जब मुझे मिला वो अलग था। अब मुझे हालत ख़राब होने लगा। ऑन स्पॉट चेंज करूँ तो क्या मैं वो मोशन के साथ, इमोशन के साथ कर पाऊँगा कि नहीं, थोड़ा डर भी रहा था। पर मैंने कहा कि हो जाएगा, क्योंकि मैंने थिएटर किया है, भरोसा था मुझे अपने आप पर कि हो जाएगा और अच्छे से होगा। बस उस मैंने स्क्रिप्ट को याद किया। ऋतिक सर सबसे हाथ मिलाए, मेरे से हाथ नहीं मिलाए, क्योंकि उनको मालूम ही नहीं था कि ये भी एक लड़का है जो मैं साइड में था, इकतीसवां स्टूडेंट।
तो जब मैंने परफॉर्मेंस किया तो ऋतिक सर आए, हाथ मिलाए, गले मिले, मतलब ऐसा लगने लगा कि मैंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। उन्होंने कहा भी तुम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किए हो, तुम थिएटर करते हो? मैंने कहा हाँ सर। उनको अच्छा लगा मेरा काम देख करके, उनको मतलब लगा कि तुम इतना अच्छे से मतलब कैसे कर लिए, तुमको डर नहीं लगा ऋतिक सर के सामने तुम कर रहे हो? लोगों ने पूछा मेरे सामने, वहाँ के आसपास के लोग, तो बोले कि ऐसा क्या है। मैं थिएटर में मुझे लगा कि वो भी एक एक्टर हैं, हम भी एक एक्टर हैं, तो बस डायलॉग्स याद कर लिए और परफॉर्मेंस कर दिए। ये मेरा जर्नी रहा पूरा super 30 का रोल को लेकर के, मुझे जो मिला काम ये था।
मनीष, मुझे अपने बारे में और थोड़ा सा अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में बताइए।
जी, तो मैं जहाँ रहता हूँ वो पूर्वी लोहानीपुर भूषण गली इलाका है, जहाँ आसपास कचरा है, मतलब करकट का मेरा घर है, करकट का है, और एक रूम है, एक रूम में हम लोग छः लोग रहते हैं। तो मतलब उसमें सोने का व्यवस्था ये होता है, जब एक लोग बाहर रहते हैं तो वो उसमें अच्छे से सो पाइएगा, अगर दो लोग, अगर सब लोग घर में है तो कोई आराम नहीं कर पाएगा उसमें। मैं देवी दयाल स्कूल में पढ़ाई कर रहा था उस समय, तो एक सर थे, विवेकानंद सर थे, उन्होंने बोला कि बिहार दिवस हो रहा है, तुम वहाँ जाओ, वहाँ जा कर के घूमो फिरो, तुमको अच्छा लगेगा। तो हमको अच्छा लगा, जब घूमे घूमने फिरने गए तो किलकारी का देखे बच्चे लोग नाटक कर रहे थे, तो मुझे भी अच्छा लगा। मैंने कहा कि जब ये लोग नाटक कर सकते हैं, इतना कॉन्फिडेंस के साथ डायलॉग बोल सकते हैं, तो मैं भी क्यों ना करूँ थिएटर और फिर लग जाऊँ। तो आठवें क्लास में था तब, तब मेरा आईडी कार्ड बना जिसमें डेट ऑफ बर्थ था, तब जाकर मैं किलकारी में गया, एडमिशन करवाया और वहाँ से मैंने थिएटर की जर्नी स्टार्ट की। तो उस समय कराटा ज्वाइन कर लिया, थिएटर ज्वाइन कर लिया। तो कराटा थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करते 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 ऑरेंज बेल्ट तक, बेल्ट तक आ गया, ऑरेंज बेल्ट। तो और उस बीच में थिएटर का उसी दिन एडमिशन लिया, उसके कल होकर के वर्कशॉप चल रहा था प्रवीण कुमार गुंजन सर का, जो एनएसडी पास आउट है। तो उनके वर्कशॉप में ज्वाइन हुआ। ज्वाइन होने के दौरान उनका काम करने का तरीका मैंने देखा। उन्होंने बताया कि थिएटर ना एक चीज़ ज़रूर सिखाता है, आम आदमी से अलग रहना, और तुम अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हो। हर दिन आते हैं लोग, जाते हैं, उसमें आप आते हैं जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। तुम खास क्या बनना चाहते हो अपने अंदर में, तुम्हारे अंदर क्या है कुछ करने के लिए, तुम कुछ कर सकते हो तो सीखो। उनका जो मोटिवेशनल स्पीच मैंने सुना प्रवीण कुमार गुंजन सर का, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने थिएटर में ही अपना रुख, मतलब अपना काम करना चालू किया। तो ये मेरा रहा थिएटर, घर और माहौल से लेकर के अभी तक का आना।
मनीष, अभी आपने बताया कि जो आपका सामाजिक परिवेश था अगल बगल का वो बहुत ही अच्छा नहीं था, एजुकेटेड लोग नहीं थे, तो ये एक स्टूडेंट को कितना प्रभावित कर सकता है और कितना कर किया आपके ऊपर जो है इसका प्रभाव क्या रहा?
मैम देखिएगा तो अगर जहाँ पर माहौल मिलते हैं, आसपास माहौल मिलते हैं अच्छे से कुछ करने के लिए, तो वहाँ पर बच्चा भी क्रिएटिव होता है, कुछ करने सोचता है कुछ करने के लिए। जहाँ आसपास का माहौल मिलेगा जुआ या फिर शराब पीने वाला या फिर या फिर गाली गलौज करने वाला, तो वहाँ बच्चा बहुत क्रिएटिव होता है, बट आप गलत चीज़ सिखाइएगा तो गलत ही सीखेगा। तो वहाँ वो माहौल में, अगर जिस माहौल में मैं था उस माहौल में अगर और भी और भी लोग, बहुत लोग ख़राब हो गए, पर मैं अपने आप, मैंने अपने आप को, मुझे कुछ करना था, तो मैंने ये सोचा था कि मुझे इस माहौल में रहूँगा तो मैं यहीं के रह के रह जाऊँगा। मैंने उस समय भी मेरा ये सोच था कि मैं थे जुआ नहीं खेलूँगा, मैं शर-, गुटखा नहीं खाऊंगा, मैं इन लोग के साथ नहीं रहूँगा। तो धीरे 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 मैं उस मोहल्ले से कटने लगा, तो लोग, लोग कहने लगे कि ये लगता है, मुझे फिर इग्नोर करने लगे। मैंने इस चीज़ को इग्नोर करने लगा तो वो भी इग्नोर करने लगे मुझे। तो ये कहेंगे अपने दोस्तों, क्योंकि जिस माहौल में हैं आप उस माहौल तो ख़राब रहेगा ही रहेगा। अपने आप को अगर बदलना चाहेंगे तो हमको लगता है उस माहौल से निकल जाएंगे। जैसे मैं अपने माहौल से निकला, एक माहौल से निकल के मैं थिएटर किया, पढ़ाई भी कर रहा हूँ और super 30 movie भी कर रहा हूँ।
अ, मनीष, अ, super 30 के पहले का जो आपका लाइफ था और अभी कितना कुछ चेंज हुआ है आपके साथ?
super 30 के पहले मैं बहुत ज़्यादा नर्वस रहता था, थिएटर तो कर रहा था, बीच में मेरे साथ हो क्या रहा था कि थिएटर के दौरान बहुत लोग एक महीना थिएटर किए, दो महीना किए, एक साल किए, उनको तुरंत फिल्म मिल जाता था या फिर किसी सीरी-, किसी सीरियल में वो काम करते थे और वो लोग करके जब आते थे तो अपने आप को दिखाते थे मैंने ये कर लिया है, मैंने वो किया है। और मैं जबकि थिएटर में मैं शांत, मेरा नेचर जो है शांत, शांत रहने वाला है और मैं शांत रहता था ज़्यादा, मैं जिस चीज़ों को देख करके सीखता था। तो मैं हमेशा देखता था कि वो जो अभी कुछ मैं कर लिया तो वो स्टार मतलब कहने लगा कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, और मुझे, मुझे, मुझसे कहता था तुम ये करो, जबकि जूनियर हो करके, मेरा जूनियर, मैं थिएटर में स्टार्ट से हूँ और लोग नया आने लगे, वो मुझसे कहता था कि ये सामान लेके आ जाओ या फिर वो, वो कर लो, सामान कर दो, या फिर तुम जाकर सर को बुला के लाओ। मुझे थोड़ा ख़राब लगता था कि मैं तो सीनियर हूँ इस सब के बीच में, पर मुझे किस वैल्यू से देखते हैं लोग और मेरा क्या होगा। मतलब थिएटर इतना कर लिया मैंने, लोग मुझे जानते भी हैं, बट मतलब कोई ये बोलते हैं ना, मतलब हम रोते थे रूम पर जब आते थे ना अपने रूम पर, तो ऐसा लगता था कि मैं क्या करूँ अब, थिएटर तो कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल, आठ, नौ साल मैंने किया और कहीं कोई चांस नहीं मिल रहा है मुझे। तो मतलब लोग भी ताना मारते थे, आ, मम्मी भी कहती थी थिएटर छोड़कर पढ़ाई करो और जॉब करो कुछ, थिएटर में तुम्हारे लिए कुछ रखा नहीं है, तुम अपना अपने शक्ल को देखो, दांत निकला हुआ है तुम्हारा। मैंने कहा नेचुरली है दांत, तो क्या करूँ, तुम दांत देखो, अपना शक्ल देखो, तुम कुछ नहीं कर सकते हो। मुझे लगता है कि तुम, तुम काम धाम कुछ करो, बच्चों को पढ़ाओ, ज़्यादा अच्छा रहा। घर से भी प्रेशर था ज़्यादा, आसपास के लोग कहते थे कि तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारे बारे में कुछ जान में समझ में नहीं आ रहा है, तुम करते क्या हो, सुबह जाते हो आते हो, पढ़ते हो कि ऐसे घूमते फिरते हो। लोगों ने भी देखा था तो बोला थिएटर करते हो अभी भी, कुछ हुआ? लोग जब कहते थे तो हम कहते कि होगा, भरोसा रखिए शायद कुछ अच्छा हो मेरे लिए।
स्कूल से कॉलेज में भी लोग सिर्फ ये वाणिज्य महाविद्यालय में, मैं कॉलेज में भी लोग कहते थे कि तू थिएटर बहुत अच्छा करता है, तू मुंबई चला जा, मुंबई में कुछ काम कर, शायद तेरे लिए कुछ अच्छा हो। लोग स्कूल के दोस्त भी, सर भी बोलते थे कि पढ़ाई कंप्लीट करके तुम थिएटर की पढ़ाई करो, तुम थिएटर में अच्छा करोगे। लोगों का सजेशन मिलता था। और मैं किलकारी से था तो वहाँ से भी लोगों का ये नहीं है कि आपको आगे मोटिवेट करने के लिए कोई आगे नहीं आते हैं, कोई ये नहीं कहता है कि चलो मैं तुम्हें आगे बढ़ाता हूँ, चलो मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब मेरी, मुझे सबसे ज़्यादा लगा कि मेरे साथ कोई ऐसे लोग होते हैं जो मुझे भी मोटिवेट करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, तो मैं, मैं आगे बढ़ता। मैं भी एक मोटिवेट करने वाला, मेरे घर में एजुकेटेड कोई नहीं है, पूरे खानदान में अगर देखा जाए तो मेरे घर में एजुकेटेड कोई नहीं है, पूरा ये है, पर मैं एजुकेशन में अभी ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। तो एक जिम्मेवारी मेरे ऊपर भी बनती है कि मैं घर का सबसे बड़ा बच्चा हूँ और मेरे, मेरे नीचे तीन, तीन लोग हैं, छः लोग का परिवार मेरा है। तो ये प्रॉब्लम हमेशा रहता था, मैं सोचता था ज़्यादा, कुछ हो नहीं पाता था, लोगों का ताना। मुकुट सर मतलब मैं एक टीचर थे थिएटर के, तो वो भी तुम क्या कर रहे हो कुछ पता नहीं चल रहा है, वो भी कहते थे। सगरों तो मतलब सिचुएशन ऐसा आ गया था ना मैम कि मैं अधिक से अधिक सोचता था कि अब मेरे साथ क्या होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, हर तरह से सिचुएशन में ये मिलता था। फिर एक दिन कॉलेज में ही था, कॉलेज में ही था तो पता चला मुझे, कॉलेज में ही था तो मुझे इन्फॉर्मेशन मिला कि super 30 का चल रहा है ऑडिशन, तो कौन-कौन देना चाहता है। तो मैंने प-, मैं एक दोस्त के साथ मैंने प्ले, प्ले किया था, तो वो बोला कि आ जाओ ऑडिशन दे दो। तो मैंने कहा कि super 30 क्या है, 30 क्या है ये मुझे मालूम नहीं, ऑडिशन देना चाहिए। तो मुझे लगा कि लोगों से पूछा तो बोला नहीं दो, दो नहीं तो बहुत लोग होते हैं आपको ये नहीं बोलते कि आप दे दो, बहुत लोग ये होता है क्यों दोगे, अब वो जाके खुद दे देते हैं। ऐसे लोग मुझे बहुत ज़्यादा मिले। तो मैंने ऑडिशन जा कर के दिया, एक क्लिप बना करके, उनको अच्छा लगा। उन्होंने मुझे किलकारी में बुलाया कि किलकारी में आपको 300 बच्चों में सिलेक्शन हो गया है। मैंने कहा 300 बच्चों में मेरा भी हो गया है, कुछ खास है मेरे अंदर में। तो किलकारी में भी ऑडिशन दिया, तो उसमें मैं लगभग 275 बच्चों में भी मेरा हो गया था। फिर मुझे विद्या भारतीय मंडपम, मंडप में बुला, मंडपम करके है नाम है, तो वहाँ बुलाया गया, वहाँ भी मेरा ऑडिशन दिया तो वहाँ भी क्रैक कर गया। तो मुझे लगा कि ये सर super 30 मेरे लिए कुछ होगा। तो लगातार मुकेश छाबड़ा सर आए, वैभव भैया आए, लवेश भैया आए, तो इन्होंने कास्टिंग super 30 का किया। तो उस दौरान मुझे 8-9 ऑडिशन से क्रैक करके मेरा super 30 में हुआ। और आज, आज मेरे घर पे अगर रहता हूँ तो लोग कॉल आता है, अरे तुम मनीष हो ना, super 30 में यार क्या रोल किए हो, तेरा काम देख करके बहुत अच्छा लग रहा है। तो मतलब एक चीज़ ये लगता है कि पहले जो था मतलब लोग पूछते थे अरे थिएटर करता है, अब कॉल आता है, लोग कहते हैं तुम बहुत अच्छा कर रहे हो। लोगों का सजेशन हमेशा फेसबुक इंस्टाग्राम से हमेशा कॉल मैसेज आता है कि तुम बहुत अच्छा एक्टिंग किए हो, तुम मुंबई में ट्राई करो या फिर ऑडिशन दो।
मनीष, आपने super 30 फिल्म किया, फिल्म के बाद क्या अभी आनंद सर और ऋतिक आपसे जुड़े हुए हैं?
हाँ, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि आनंद सर को का नंबर मेरे पास है। जब भी कुछ होता है तो आनंद सर को कॉल अगर करते हैं तो मिलने के लिए मिल लेते हैं, उनसे मिलना आसान हो जाता है। ऋतिक सर जब आते हैं तो ऐसा नहीं है कि अगर आते हैं, अगर कुछ होता है उनको इन्फॉर्मेशन मिलता है कि बच्चे लोग भी हैं तो वो ज़रूर बुलाते हैं। जब क्योंकि मुंबई में स्क्रीनिंग के लिए मैं ग्यारह तारीख को गया था तो वो आए, जब उनको पता चला कि बच्चे भी आए हुए हैं तो वो जल्दी आए सबके सामने और सबको गला मिले, सबसे गला मिले। मुझे भी अच्छा लगा। उन्होंने कहा कैसे हो तुम, तुम्हारा बाल छोटा हो गया है, तुम तुम अभी भी उनको याद है कि मैं भी उस कैरेक्टर में था, अरे अज्जू कैसा है, तो उनको अच्छा लगता है कि मैं सर को नाम याद है और चेहरा याद है।
मनीष, बिहार से बाहर जाकर जो फिल्म की शूटिंग हुई है तो कैसा अनुभव रहा आपका? यहाँ बिहार से बाहर निकलकर एक बिहार के स्टूडेंट को अपॉर्चुनिटी मिला बाहर जाकर एक्टिंग करने के लिए बॉलीवुड में, तो कैसा रहा ये सफ़र?
बहुत कह सकते हैं मैम कि आसान नहीं था। बिहार का जो फिल्म बनता है, बिहार में जो फिल्म बनता है मैम, उसमें क्या होता है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम होते हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा उस तरह के दिखाते हैं जो कि नहीं देखना चाहिए। मैं खुलकर तो नहीं बताऊंगा मैम, आप जानती होंगी। तो बहुत सारा जब एक्टर जब मुंबई जाते हैं ना तो तुरंत काम नहीं मिलता है। वहाँ पर दस हज़ार लोग हर दिन आते हैं मैम, दस हज़ार हर दिन आते हैं, बट एक ही आदमी वहाँ टिक पाता है, एक, एक बच्चा ही टिकता है और लौट कर रिटर्न चला जाता है। ऐसा है मैम मुंबई जैसा शहर में। तो यहाँ से वहाँ जा कर के मेरे लिए नया था, मैं भी, मैंने भी नहीं सोचा था कि मुंबई में आ पाऊँगा कभी। और मुंबई में आकर के इतने लोगों के बीच में ग्यारह सौ ऑडियंस, मतलब कि मेरा जो सीन था ग्यारह सौ क्लाउड के बीच में मैं परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस करूँगा और उन लोगों को भी लगेगा कि बिहार का के बच्चों में एक्टिंग और मतलब प्रतिभा है। उन लोग को भी लगा कि नहीं ये लड़का अच्छा कर सकता है और इसके ग्रुप में सारे लोग तीस हैं वो भी बहुत अच्छा कर सकते हैं और उनको सिर्फ चांस नहीं मिलता है। बिहार में भी प्रतिभा है, बहुत अच्छा साधन अगर मिले तो बहुत काम हो सकता है। तो मतलब बिहार मुंबई में एक बॉलीवुड में जाकर के आसान नहीं था, पर आसान हो गया। अब लोग जानने लगे हैं कि ये बिहार का एक बच्चा है जो अज्जू के नाम का है, वो परफॉर्मेंस किया है, बहुत अच्छा किया है। तो मेरे लिए आसान नहीं था, आसान हो गया काम करने के दौरान।
मनीष, आप बार बार किलकारी का जिक्र कर रहे हैं, तो किलकारी का आपके करियर में कितना सहयोग रहा है?
हाँ, शुरुआत में बहुत सहयोग रहा मैम मेरा। शुरुआत में मेरी इच्छा थी इसमें जाऊं, क्योंकि यहाँ पर बहुत तरह का माहौल मिलता था। वहाँ माहौल मैं इसलिए किलकारी नहीं जाता था कि वहाँ पर अच्छा चीज़ है, मैं इसलिए जाता था कि मेरे घर पे वो माहौल नहीं था, मेरे घर पे वो माहौल ख़राब माहौल था, तो मैं कहीं ना कहीं स्पेंड, मेरा टाइम एक्सपेंड करना ही था और कुछ सीखना था। तो मुझे किलकारी जैसा उस जगह मिला, तो मैं सोचा कि मैं क्यों ना जाकर वहाँ जाऊँ और वहाँ जाकर के अपनी क्रिएटिविटी को वहाँ पर निखारूँ, आगे बढ़ने के लिए कोशिश करूँ कि ये, ये चीज़ मैं, मैं सोच रहा हूँ मैं क्या करना चाहता हूँ, मुझे पता चले कि मैं क्या करूँ वहाँ जा कर के। तो थिएटर मुझे वहाँ से सीखने के लिए मिला और चीज़ों को जानने के लिए मिला। और मेरा मतलब हम जो डरते थे बोलने के लिए, बहुत ज़्यादा मेरे, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं था, कॉन्फिडेंस आया। थिएटर में काफ़ी अच्छा काम करने के लिए मिला, बहुत लोगों से जान पहचान हो गया। तो मतलब एक ना एक ना एक कह सकते हैं हम कि किलकारी ने मुझे बहुत चीज़ दिया, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म दिया।
मनीष, आपने अभी जिक्र किया कि आप 10 साल से लगभग थिएटर वर्क कर रहे हैं, तो इसके दौरान क्या कुछ उपलब्धियाँ रही आपके पास?
जी मैम, ये हुआ कि जब मैं थिएटर ज्वाइन किया था तो उस समय एक बालश्री करके आता था, बालश्री सम्मान। तो वो बालश्री सम्मान मैम, जैसे थिएटर में कोई थिएटर नहीं, science, creative writing, painting और परफॉर्मेंस आर्ट में डांस, संगीत और फ्लूट बजाने वाले जो भी अलग अलग जो भी एक्टिविटीज़ होते हैं उसमें बेस्ट एक बच्चे को, इस पूरे एक्टिविटीज़ में आठ नौ एक्टिविटीज़ में बेस्ट एक और दो बच्चे को चुना जाता है, जिसमें फर्स्ट वाला आगे रन <clears throat> मतलब आगे खेलने के लिए जाता है, उसको आगे भेजा जाता है नेशनल खेलने के लिए। तो मेरा 2011 में मैंने कंपटीशन दिया था तो मेरा नहीं हो पाया था। और जब मैंने सर से पूछा तो बोले कि तुम अभी नए हो, नहीं हो पाएगा तुमसे। मैंने कहा हाँ नए तो हैं बट कोशिश तो कर सकते हैं सर, क्योंकि 2010 में आया था, 2011 में तुरंत मुझे बांसुरी के बारे में पता चला। मैंने कहा कि मैं दूंगा, तो सर बोले नहीं तुमसे नहीं हो पाएगा। पर मैंने कोशिश करके ऑडिशन दिया, मतलब उसको एग्ज़ाम दिया, तो हाँ शुरू में पता चल गया। पर मैंने कसम खा लिया कि अगले साल आते आते मैं इसे निकालूंगा। तो जी जान से मेहनत, पढ़ाई कम करके मैं थिएटर पर ज़्यादा थियोरेटिकल पार्ट स्ट्रॉन्ग करने लगा थिएटर में। थिएटर का कि फंसते कहाँ है लोग, वो समझने लगा। फिर अगले 2012 में मुझे राष्ट्र मतलब बिहार बालश्री सम्मान 2012 मुझे पी के शाही से, शिक्षा मंत्री से मुझे मिला। 2013 में मैं मुझे ईस्ट जोनल में नेशनल खेलने के लिए दिल्ली, ईस्ट जोनल खेलने के लिए दिल्ली बुलाया गया। तो दिल्ली गया तो उसमें ईस्ट जोनल के लिए भी मेरा 2013 में निकल गया। नेशनल खेलने के लिए मुझे 2014 में बुलाया गया दिल्ली, नई दिल्ली बाल भवन में, वहाँ ही मेरा नेशनल निकल गया। नेशनल में पूरे पूरे भारत से बच्चे आते हैं मैम, 128 बच्चे थे उसमें। 128 बच्चों में आप आठ नौ बच्चों का, मतलब हर विधा से पाँच बच्चों का होता है, हर विधा से। तो उसमें भी मेरा नेशनल निकल गया। 2015 में मुझे उसका प्राइज़ मिला, राष्ट्रीय बालश्री सम्मान के नाम से मुझे विज्ञान भवन में मुझे थिएटर में अच्छा काम करने के लिए मुझे प्राइज़ मिला। तो ये मेरा बालश्री मिला। स्कॉलरशिप भी मुझे मिला थिएटर में आगे काम करने के लिए। लोगों का था कि मुझे नहीं, लोग दे नहीं रहे थे स्कॉलरशिप कि ये नया है इसको क्या देंगे, बट मेरा मुझे लोग मतलब कुछ लोग ऐसे भी थे जैसे अल्पी दी एक नाम कर थी, आ, नाम की थी किलकारी में, उन्होंने कहा कि इसको ही मिलना चाहिए, ये बहुत दिन से थिएटर कर रहा है और अच्छा कर रहा है काम। तो उनके सपोर्ट से मुझे स्कॉलरशिप मिला, उनके सपोर्ट से स्कॉलरशिप मिला और मतलब पूरा मिलाकर स्कॉलरशिप भी मिला है मुझे। थिएटर में मैंने कई जगह परफॉर्मेंस करके नाम कमाया है, परफॉर्मेंस एज ए डायरेक्शन करके, डायरेक्टर करके। और थिएटर में मैंने खड़गपुर भी गया मोनो एक्ट करने के लिए, मेरा सिलेक्शन हो गया था पूरे बिहार से, मोनो एक्ट करने के लिए खड़गपुर भी मैं गया हूँ। और पूरा मिलाकर कहा जाए तो थिएटर में बहुत चीज़ मैंने उपलब्धियाँ हासिल की हैं।
मनीष, आपने इतने दिनों फिल्म में काम किया, super 30 के शूटिंग से लेकर कास्टिंग से लेकर सब कुछ में, तो उस फिल्म के दौरान कुछ ऐसी बातें जो अभी भी आपको याद आती हैं और आपको अच्छा लगता हो?
हाँ, ये फिल्म के दौरान मैम कहना मैं ये कहूँगा कि मेरे लिए आसान नहीं था मैम फिल्म मिलना, क्योंकि मेरे लिए जब ये कास्टिंग हुआ था तो मेरे लिए रोल था ही नहीं, एकदम नहीं था मेरे लिए रोल। अब उसमें क्या था मैम कि अगर आप किसी भी बच्चे से पूछेंगे तो पूछिएगा मैम, अगर पता चले तो मेरे लिए रोल था नहीं। और उसमें क्या होता था, मैं रोता था कि अब मुझे मिलेगा कि नहीं या नहीं मिलेगा, बट मैंने अपनी मेहनत से थिएटर का वो गुण था कि करते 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 मैंने अपने लिए एक एक जगह बना लिया थिएटर एक फिल्म में। तो वो मेरे लिए बहुत अच्छा रहा कि मुझे एक रोल मिला। और बाद में director sir Vikas Bahl sir, उनको बहुत अच्छा लगा मेरा काम, Chaitali ma'am assistant director ma'am और नदीम सर, उन, उनको मुझे मेरा काम अच्छा लगा और उन्होंने कहा कि तुम बहुत अच्छा काम कर सकता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं परफॉर्मेंस करके जब आता हूँ और लोगों का जब ये मिलता है कि तुम बहुत अच्छा करते हो, तो मतलब वो ये मुझे लगता है कि हाँ मैं सही में कुछ काम कर रहा हूँ। तो ये ये है कि मेरे लिए वो अज्जू का रोल मिलना और थिएटर करना, एक वो वो काम करना मेरे लिए बहुत ही यादगार सा हो गया है और मुझे बहुत अच्छा लगा है वो सीन।
मनीष, जो बच्चे इस फील्ड में जाना चाहते हैं थिएटर में और जो अभी मतलब थिएटर वर्क तो कर रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं उनको अभी भी वो सम्मान नहीं मिला है, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
मैम यही कहूँगा मैम कि आसानी से कोई भी चीज़ नहीं मिलता है मैम, इसके लिए लगना पड़ता है। मैं अपने बारे में बता दूं कि जब मेरा थिएटर में लगातार कर रहा था और बहुत लोगों का सिलेक्शन हो रहा था, जबकि मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा था, एक साल, दो साल, तीन साल नहीं, नौ साल जब मुझे नहीं कुछ मिला था इस बीच में, तो मैं भी बहुत हतोत्साहित हो गया था। मुझे लगा था कि मेरे लिए थिएटर नहीं है, लोगों का कहना कहीं कहीं मुझे ये हो जाता था कि मैं उदास हो जाता था, रोने लगता था अपने रूम में जा कर के, बस अपने आँख बंद करके मैं रोने लगता था। ये होता था, होता है, पर एक विश्वास मुझे मेरे अंदर था कि मैं मुझे नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, जिस दिन मुझे मिलेगा मैं अच्छा करूँगा और बहुत अच्छा करूँगा। तो ये मैं कहूँगा लोगों को कि जिस चीज़ में लगे हुए हैं उसमें प्लानिंग कर लें, प्लानिंग करके उसको करें और एक साल दो साल नहीं, आने वाला समय में वो उनको मिलेगा, उनको सफलता मिलेगी। ये ये मैं कर रहा हूँ मैम, क्योंकि मुझे मिली, ऐसे ही मिली है, आसानी से नहीं मिला। नौ साल लगाए और तब जाके मुझे मिला है मैम, तो आसानी नहीं था, मैं आसान नहीं था ये मेरे लिए भी मैम। तो लोगों को भी यही कहना कहूँगा कि करें, मेहनत करें और अच्छा होगा मैम। उनका जो जो भी जिस फील्ड में है वो करे काम, वो आगे निकल सकते हैं।
थैंक यू मनीष अपना टाइम देने के लिए।
Thank you very much.
अभी हमने बात की मनीष कुमार से और उनके हॉल एंड सोल लाइफ के बारे में जाना, उनके प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ के बारे में जाना, आपको बताया। अगली बार हम ऐसे ही किसी चर्चित व्यक्ति को आपके सामने लाएंगे और उनके बारे में जानेंगे। बाकी अन्य वीडियो को देखने के लिए देखते रहिए the full volume.